नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आपका अपने चैनल BDF NEWS पर। दोस्तों, हरियाणा के रोहतक गैंगवॉर की कहानी इस वक्त हरियाणा में चर्चा का विषय है और जिस तरह से gangsterrahulbaba ने सोशल मीडिया पर इस हत्याकांड की जिम्मेदारी ली वो और भी ज़्यादा सेंसेशन बन चुका है। आज के इस वीडियो में हम आपको हरियाणा के रोहतक के बलियाना मोड़ पर शराब के ठेके में हुए गैंगवॉर की पूरी कहानी शुरू से लेकर अंत तक बताएंगे। साथ ही आपको ये भी बताएंगे कि आखिर क्यों इस गैंगवॉर को अंजाम दिया गया और आगे अब इस केस में क्या कुछ अपडेट चल रहा है। वीडियो को शुरू करें उससे पहले आपसे बता दें, इस वीडियो में दी गई जानकारी अलग-अलग समाचार पत्रों और टीवी चैनलों और अपने सूत्रों से ली गई है। इस वीडियो को बनाने का मकसद किसी को भी आहत पहुंचाना कहीं से नहीं है। तो चलिए बिना देर करते इस खबर की शुरुआत करते हैं। गैंगवॉर की कहानी तो आप सभी को पता है, लेकिन एक गैंगवॉर हुई क्यों उसके बारे में पहले बताते हैं। दरअसल गैंगस्टर राहुल उर्फ बाबा और सुमित पलोटरा के बीच साल 2023 में सबसे पहले 29 दिसंबर को हरियाणा के रोहतक की sunariajail में गैंगवॉर हुई थी। तीन लोगों की हत्या के बाद फिर ये खूनी खेल अब एक बार फिर से शुरू हो चुका है। ट्रिपल मर्डर से पहले राहुल बाबा पुलिस की आंख का किरकिरा तब बना जब जिम संचालक हत्याकांड में भी राहुल उर्फ बाबा का नाम सामने आया था। हत्याकांड को अंजाम देने के लिए राहुल उर्फ बाबा ने आरोपियों को हथियार मुहैया कराए थे। पुलिस ने उसकी गिरफ्तारी के लिए प्रयास किए थे, लेकिन वो हत्या नहीं चढ़ा। तब पुलिस ने गैंगस्टर राहुल बाबा पर पाँच हजार रुपए का इनाम घोषित किया था। इसके बाद सीआईए टू ने उसे गिरफ्तार किया। उसके पास से उस वक्त दो पिस्टल मिली थी। इसके बाद उसे हरियाणा के रोहतक के sunariajail भेज दिया गया। कुछ वक्त sunariajail में रहने के बाद उसे दिल्ली के तिहाड़ जेल भेजा गया। बात है 25 दिसंबर 2023 की, जब उसे तिहाड़ जेल से वापस sunariajail लाया गया। तब सुमित पलोटरा और राहुल बाबा के बीच वर्चस्व को लेकर लड़ाइयां होने लगी। इस झगड़े को लेकर पलोटरा गैंग के चार बदमाशों ने राहुल उर्फ बाबा पर जेल के अंदर धारदार और नुकीले हथियारों से हमला कर दिया। इस मामले में शिवाजी कॉलोनी थाना पुलिस ने चार लोगों पर केस दर्ज किया था। फिर राहुल उर्फ बाबा को जेल की दूसरी बैरक में रखा गया। इसमें पलोटरा का कोई भी साथी नहीं बना था, लेकिन इस हमले का बदला लेने के लिए राहुल उर्फ बाबा ने ठान ली थी। इसको लेकर राहुल उर्फ बाबा ने जेल से जमानत पर आने के बाद पलोटरा गैंग से बदला लेने के लिए पलोटरा के भाई अमित नांदल की हत्या की पूरी योजना बनाई। विधानसभा चुनाव के बीच राहुल बाबा और सुमित पलोटरा गैंग के बीच चली आ रही गैंगवॉर में तीन युवकों की हत्या किए जाने के बाद अब हरियाणा की पुलिस अलर्ट हो चुकी है। इस गैंगवॉर में बोहर गांव में सैंतीस साल के अमित नांदल, 28 साल के विनय और 30 साल के जयदीप की हत्या हो चुकी है। दो घायल हैं जिनमें अनुज राणा और मनोज बताए जा रहे हैं। इस गैंगवॉर के बाद पुलिस ने आरोपियों को गिरफ्तारी के लिए सोनीपत, हिसार, जींद और दिल्ली में दबिश दी, लेकिन अभी तक कोई भी सफलता नहीं मिली है। पुलिस की माने तो जिस वक्त आरोपियों ने इस वारदात को अंजाम दिया उस वक्त शराब के ठेके पर सीसीटीवी कैमरा बंद हो चुका था। उसका डीवीआर भी पुलिस ने चेक किया, लेकिन पुलिस के हाथों कुछ नहीं लगा।
अब पुलिस सोनीपत मार्ग पर लगे सीसीटीवी कैमरों को भी खंगाल रही है ताकि ये मालूम चल सके कि वारदात को अंजाम देने के लिए आरोपी किस रास्ते से आए थे। इस हत्याकांड के करीब बयालीस घंटे गुजर जाने के बाद बोहर गांव के अमित नांदल का अंतिम संस्कार किया गया। परिवार वालों की ओर से अमित के बड़े भाई सुमित पलोटरा की पैरोल की मांग की गई थी, लेकिन प्रशासन की तरफ से पैरोल देने से इनकार कर दिया गया और पैरोल के इंतजार में अमित का शव लगभग पोस्टमार्टम के करीब चौदह घंटों तक वहीं रखा रहा। शनिवार को पैरोल की अर्जी खारिज की गई। प्रशासन ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से शव को दिखाने का प्रस्ताव रखा। इस पर परिवार के लोग तैयार हो गए और दोपहर करीब एक बजे परिवार वाले पुलिस के साथ पोस्टमार्टम हाउस पहुंचे और करीब दो बजे पुलिस ने अमित का शव परिवार वालों को सौंप दिया। इसके साथ ही परिजन अमित के शव को पुलिस की सुरक्षा में घर तक लेकर पहुंचे और शाम करीब चार बजे अंतिम संस्कार किया गया। इससे पहले शुक्रवार को जयदीप और विनय का भी अंतिम संस्कार किया गया था। फिलहाल इस पूरे मामले में गैंगस्टर राहुल बाबा की तलाश दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान या फिर आसपास के सभी इलाकों में हरियाणा पुलिस कर रही है, लेकिन अभी तक गैंगस्टर राहुल बाबा का कोई भी सुराग पुलिस को नहीं मिल पाया है।